हेलो फ्रेंड्स, मैं Rani Rani foods And Vlogs में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ रबड़ीदार मलाईदार केसरी खीर की रेसिपी, जो खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगती है और बिल्कुल मावे वाली जो कुल्फ़ी होती है बिल्कुल वैसा ही टेस्ट इसका आता है, बहुत ही मज़ेदार सी बनती है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं ये टेस्टी सी खीर की रेसिपी। इसकी ले लेंगे हम एक पतीला और उसके अंदर डालेंगे एक लीटर दूध। अभी मैंने सिर्फ एक लीटर लिया है, बाद में थोड़ा थोड़ा करके हम इसको बाद में डालेंगे मलाईदार बनाने के लिए और इसको थोड़ा सा उबाल आने देते हैं। तो ये देखिए दूध में उबाल आ गया है। मैंने दूध को दूसरे पतीले में, बड़े पतीले में थोड़ा सा ट्रांसफ़र कर लिया है और इसमें अच्छी तरह से उबाल आ गया है। अब हम इसमें भीगे हुए चावल डाल देंगे और अब हम चावल को दूध के साथ अच्छी तरह से पकाएंगे बिल्कुल मीडियम लो फ्लेम पर। जब तक चावल अच्छे से पक ना जाए, घुट ना जाए, तब तक हमें इसको इस तरह से मीडियम लो फ्लेम पर पकाना है। तो देखिए दूध जो है गाढ़ा हो गया है, काफ़ी हद तक कम हो गया है और चावल भी पक पकना शुरू हो गए हैं। ये देखिए सॉफ्ट हो गए हैं हमारे चावल, लेकिन हमें इसको अभी और अच्छी तरह से पकाना है। तो ये देखिए किस तरह से हमारी खीर जो है बिल्कुल गाढ़ी हो गई है और चावल भी बिल्कुल मैश हो गए हैं, दूध के साथ बिल्कुल घुल मिल गए हैं। बिल्कुल ऐसा ही टेक्सचर हमें इसको चाहिए था। और अब हम इसमें डाल देंगे कुटी हुई इलायची और अपनी पसंद से ड्राई फ्रूट्स जो आपके पास पास हो वो आप इसमें ऐड कर सकते हैं, काजू, बादाम, पिस्ता वगैरह। और अब खीर केसरिया बना रहे हैं तो केसर डालना तो बनता है, तो बस थोड़ा सा केसर डालकर आप केसर के साथ इसको अच्छी तरह से पकाएंगे हम दो तीन मिनट के लिए, जब तक केसर का अच्छा सा प्यारा सा कलर इसके अंदर ना आ जाए। और जो साइडों में जो लगा हुआ है उसको भी चम्मच की सहायता से हम इसके अंदर मिक्स कर देंगे, जिससे हमारी खीर जो है बिल्कुल मलाईदार बनेगी। और हम इसमें डालेंगे चार से पाँच चम्मच चीनी। मीठा आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और देखिए केसर का कितना प्यारा सा कलर आ गया है और खीर बिल्कुल मलाईदार सी गाढ़ी हो गई है और बिल्कुल परफेक्ट हमारी खीर जो है बनकर तैयार हो गई है। अब हम इसको गैस को कर देते हैं बंद, बिल्कुल तैयार है हमारी खीर। अब हम इसको थोड़ा सा ठंडा कर लेते हैं। तो ये लीजिए, जब हमारी खीर जो है रूम टेम्परेचर पे हो गई थी, उसके बाद मैंने खीर को थोड़ी देर के लिए फ्रीज़र में रख दिया था ताकि जल्दी से ठंडी हो जाए और हमारी मलाईदार सी खीर बनकर तैयार हो गई है। अब हम इसको इस तरह से कटोरियों में सर्व करेंगे। देखिए टेक्सचर देखिए हमारी खीर का बिल्कुल रबड़ीदार मलाईदार सा टेक्सचर आया है इसका। खीर को हमने जो दूध के साथ पकाया है चावल को थोड़ा थोड़ा करके हमने इसमें बार बार दूध डाला है और इस तरह से मलाईदार सी हमारी खीर बनकर तैयार हो गई है। ऊपर से थोड़ा सा काजू, बादाम, पिस्ता वगैरह से हम इसको सजा देते हैं। जो भी आपके पास हो अवेलेबल वो डाल दीजिए। ऊपर से थोड़ा सा पिस्ता मैं इसमें डालूंगी बारीक कटा हुआ और इसी के साथ हम डालेंगे थोड़ा थोड़ा सा केसर का धागा। दो तीन केसर के धागे इस तरह से इसके ऊपर डाल देंगे, अच्छे लगेंगे दिखने में, लुक अच्छी आएगी।
तो ये लीजिए, हमारी मज़ेदार सी रबड़ीदार केसरी खीर बनकर तैयार हो गई है। सो फ्रेंड्स, आपको मेरी ये केसरी खीर की रेसिपी कैसी लगी? अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करके ऑल पर क्लिक करना ना भूलें ताकि आपको मेरी आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। और प्लीज़ वीडियो को फुल वॉच करें, वीडियो बनाने में बहुत वक्त लगता है। प्लीज़ मेरे चैनल को सपोर्ट करें और अपने प्यारे प्यारे कमेंट्स करके मुझे मोटिवेट कीजिए ताकि मैं आपके लिए ऐसी और भी मज़ेदार रेसिपीज़ आगे आगे लाती रहूँ। तो चलिए फिर मिलते हैं आपसे किसी अच्छी सी नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए thank you for watching, bye and take care.
So friends, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching, bye and take care.